दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ सेंचुरियन टेस्ट में भारत की पकड़ मजबूत हो गई है। नौ विकेट रहते भारत की कुल बढ़त एक सौ छियालीस रनों की हो गई है। इससे पहले दक्षिण अफ्रीका ने अपनी पहली पारी में सिर्फ एक सौ सत्तानवे रन बनाए। मोहम्मद शमी ने पांच शिकार कर डाले। भारत की पहली पारी तीन सौ बत्तीस पर खत्म हो गई थी। मैच में अभी दो दिन का खेल बाकी है। आज भारत जीत की बुनियाद को और मजबूत करना चाहेगा।
Lovely, lovely. He's got one straight away.
ये ना होता तो कुछ और बात होती। ये भारत की दूसरी पारी थी और मयंक अग्रवाल सिर्फ चार रन बनाकर चले गए।
They're deciding to go for a change in the bowling.
खैर, पांच रन बनाकर राहुल क्रीज पर हैं और नाइट वॉचमैन के तौर पर उनका साथ निभा रहे हैं शार्दुल ठाकुर। एक सौ छियालीस रनों की कुल बढ़त के साथ भारत बेहद भरोसे से भरा है। दक्षिण अफ्रीका का ये हाल सच कहें तो उनके लिए बदनामी की बात है। बात हम भारत की पहली पारी की भी करेंगे, लेकिन लंच से पहले ही दक्षिण अफ्रीका की दूसरी पारी शुरू हुई। बुमराह ने पहले ही ओवर में उनके कप्तान का काम तमाम कर दिया। स्कोर बोर्ड पर बत्तीस रन भी नहीं जुड़े थे कि चार विकेट चटक गए थे, वो भी तब जब चोट की वजह से बुमराह बाहर थे।
Number one. Length. Length.
शमी ने स्विंग की ऐसी सनसनी मचाई कि दक्षिण अफ्रीका दुबकता ही गया।
And uh, Aiden Markram is cleaned up.
हाँ, वाउमा और डीकॉक के बीच बासठ रनों की साझेदारी से एक वक्त उन्होंने मैच में वापसी की कोशिश की,
He's going to play his natural game de Kock, and that's a beautiful drive.
लेकिन जिस तरह से गेंद कहर बरपा रही थी, उनका टिके रहना भी बस वक्त की बात थी। इस साझेदारी को शार्दुल ठाकुर ने तोड़ा।
They thought they had won the ball before that. They've got one now.
It's a big wicket. It is a big wicket because, like I was saying earlier, higher. Sharp.
अधियारी रात में ज्योति की तरह थोड़ी जगमगाहट बिखेरते हुए वाउमा ने हाफ सेंचुरी बनाई,
Some considered innings from Temba Bavuma. Answer.
मगर ये पारी भारत के माथे पर कोई शिकन नहीं ला सकी। दक्षिण अफ्रीका एक सौ सत्तानवे रनों पर दुबक गया।
Oh. Umpires. Uh,
आखिरी विकेट बुमराह को मिला,
Outside edge,
लेकिन पांच विकेट लेने का कमाल शमी ने किया।
outside edge, and uh, that's another five wicket haul for him, and also his two hundred international wicket in test matches, Mohammad Shami.
टेस्ट career में छठी बार और दक्षिण अफ्रीका में दूसरी बार।
Once again.
बड़ी उम्मीद थी बड़े स्कोर की। दो सौ बहत्तर पर तीन से आगे खेलते हुए सबसे पहले के एल राहुल लूज शॉट खेलकर आउट हुए और फिर रहाणे हाफ सेंचुरी से दो कदम दूर रह गए।
And that's the wicket Sunny's been talking about.
आखिरी उनचास रनों में भारत ने सात विकेट गंवा दिए। कुछ पलों के लिए दिल खट्टा हुआ, लेकिन विराट की टीम ने फिर ठीक ठाक कर दिया।
Straight through the defences of Keegan Petersen and Mohamed.
आज तक bureau.